आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। हमारे चैनल के एक मेंबर श्री किंजल पटेल जी ने क्वेश्चन पूछा है, Kkalpana Industries, डबल के वाली Kkalpana Industries का लॉन्ग टर्म का व्यू क्या रहेगा। तो किंजल जी, सबसे पहले आपके हम बहुत आभारी हैं, आप हमारे चैनल पर आई। आप इतनी यंग एज में अगर Stock market में निवेश करेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा फायदा रहेगा। आपको एक बात बताना चाहते हैं इस वीडियो के माध्यम से, right stage to invest is as early as possible, और आपको कुछ हिस्सा हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए रखिए। अगर आप इसमें थोड़े भी शेयर लगाए हुए हैं, अप एंड डाउन होते रहेंगे, बट कुछ हिस्सा उसको कम से कम 5 साल 10 साल तक के लिए रखिए, तब आपको ज़्यादा अच्छे रिटर्न मिलेंगे। तो I hope आप समझ पा रहे हैं जो हम कहना चाह रहे हैं। अब चलकर शुरुआत करते हैं। यहां पर Kkalpana Industries, ये एक कोलकाता बेस्ड कंपनी है जो कि different different speciality chemical products बनाने में माहिर है। Resin, synthetic rubber, artificial and synthetic fibre, filament manufacturing industry में काम करती है। तो इसका डिमांड आगे बहुत बढ़िया रहेगा क्योंकि मल्टी सेगमेंटेड डाइवर्सिफाई बिजनेस है इनका यहां पर। अब इन्होंने एनसीएलटी में एक अर्जी डाली थी कि ये मर्ज करना चाहते हैं, कोलकाता बंच ने उसको एग्रीमेंट भी कर दिया है। Kkalpana Industries and the Dev plastic industries के लिए दोनों को मर्ज कर रहे हैं। अब उससे एडवांटेज क्या होगा, आइए समझते हैं। दोनों बिजनेस को मर्ज कर दिया है ताकि compounding and processing have separately defined strategies initially. तो अब ये यहां पर इसको जब इन्होंने अप्रूवल दे दिया है इसको, ताकि यहां पर लॉन्ग टर्म के लिए इनका अलग-अलग प्रोसेसिंग कर सकते हैं। What it means is, देखिए ग्रुप सिनर्जी हमेशा रहती है और ये इसकी डिमांड को फर्दर एनहांस करेगी, तो अपनी थोड़ा सा प्रॉफिटेबल रहने की ज़्यादा गुंजाइश होती है जब दोनों कंपनी इस तरह से स्ट्रेटेजी बनाकर एक कॉर्पोरेट लेवल पर काम करती है। लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत अच्छा स्टॉक रहेगा। अगर लिक्विडिटी की बात की जाए, मार्केट कैप की दृष्टि से ये 416 करोड़ की कंपनी है। तो 416 करोड़ की कंपनी है और डिविडेंड भी देती है, 0.46 का डिविडेंड देती है। एवरेज डेली वॉल्यूम अप्रॉक्सीमेटली 76,000 है। तो लिक्विडिटी के बेसिस पर थोड़ा सा कम शेयर ट्रेड है, इसलिए जब भी आप किसी penny stocks में निवेश करें, हम हमेशा कहते हैं अपने पोर्टफोलियो का 2% से ज़्यादा निवेश मत कीजिएगा। मान लीजिए किसी का पोर्टफोलियो 10 लाख का है तो आपको 20,000 से ज़्यादा इस कंपनी में निवेश करने की सलाह नहीं देंगे। अब देखिए, अगर 5 साल का रिटर्न देखें तो 5 साल में सिर्फ इन्होंने 5% रिटर्न दिखलाया है। बट यहां समझिए, जब कोविड का सिचुएशन था, अगर आप यहां से देखते हैं तो ये बहुत बढ़िया रिटर्न दिखलाया है इस कंपनी ने। यहां पर अभी 43 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, 14 रुपए से बढ़कर, तो इसने करीब करीब 300 गुना से ज्यादा रिटर्न दिखलाया है कोविड के बाद से। प्रॉफिटेबिलिटी स्टडी प्रॉफिट दिखा रहे हैं ऑन एवरेज 20 से 22 करोड़ का प्रॉफिट दिखाते हैं, जो कि एक अच्छी बात मानी जाएगी। हमारी कोविड के सिचुएशन में भी इन्होंने प्रॉफिटेबल रखा है छोटी कंपनी होने के बावजूद, जो कि बहुत अच्छी बात है। चाहें तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर बाइंग लेवल जानने हैं तो हमारे को 299 का पैकेज ले सकते हैं। अब जरा चलकर इसकी कुछ स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर ग्लोबल पी कंपाउंडिंग मार्केट की एक स्टडी की गई है जो आने वाले सात सालों में बात कर रहे हैं इसकी, और इसमें Kkalpana Industries इंक्लूडेड है, इंक्लूडिंग चाइना की कंपनी शंघाई प्रेट भी साथ में कर रहे हैं इसका एनालिसिस। तो इन्होंने पिछले सात सालों का स्टडी किया और उसके बाद में इन्होंने मार्केट के अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड, क्या डिमांड रहेगी, कैसे रहेंगे, क्या क्या प्रोडक्ट रहेंगे और साथ साथ में किस किस कंपनी का है। तो इन्होंने जो प्रोडक्ट टाइप है X L P E type, H D P E type and other सब कंपाउंड को बात किया है, और application automotive, building construction, electronic appliance, consumer goods. तो आप देख सकते हैं हर तरह की इंडस्ट्री में इनके प्रोडक्ट यूज होते हैं पैकेजिंग नजर में। इसका बताया गया है कि ये आगे चलकर मार्केट साइज फिनोमिनल ग्रो करेगा और इसका सीएजीआर जो बताया गया है इस रिपोर्ट के मुताबिक 18% का सीएजीआर रहेगा आने वाले आठ सालों के अंदर। तो ये फिनोमिनल ग्रोथ की दृष्टि से ऊपर चढ़ेगा स्टॉक हमारे हिसाब से। अगर आपको कांटेक्ट करना है तो यहां पर इनके कांटेक्ट कर सकते हैं, इसका डिटेल दिया हुआ है। तो ये बहुत अच्छी बात है उस हिसाब से देखा जाए। फ्राइडे के दिन मार्केट ने लोअर सर्किट से 39 से एकदम अपर सर्किट लगाया जब न्यूज आई 43 रुपीज 85 पैसे के आसपास। और देखिए ये एक नी जर्क रिएक्शन दिखाया था इसने, 60 रुपए से नीचे यहां पर आया 40 के आसपास और फिर ऊपर चलना शुरू हुआ है। पिछले कई दिनों से, पिछले एक महीने से अप्रॉक्सीमेटली इसमें वॉल्यूम काफी एक्टिव हो रहा है। तो देखिए ये एक बहुत बढ़िया बेस बन चुका है इसका 40-42 के बीच में। यहां पर अगर किसी को एंट्री करनी है तो पहला ट्रांच यहां पर खरीद सकते हैं। हमेशा तीन ट्रांच में खरीदने की कोशिश कीजिएगा। इसका 50 डे मूविंग एवरेज 49 के आसपास है, तो आपको इसके नीचे मिल रहा है तो अच्छी बात है, आपको यहां पर कंसोलिडेशन कर सकते हैं। एलिगेटर इंडिकेटर के नीचे काम कर रहा है अभी ये, और बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से में है, तो यहां से हो सकता है बाउंस करे 52 के आसपास पहला टारगेट रहेगा। एकदम गिरा है पिछले दो दिन में, तो इसका मैकडी से काफी नीचे की तरफ को सेल सिग्नल हो रहा है। सुपर ट्रेंड ने भी सेल सिग्नल बना के रखा है, 40 का आरएसआई चल रहा है अभी यहाँ पर। तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा। We are happy to answer this type of questions, specially young people जो इंटरेस्टेड है Stock market में लॉन्ग टर्म के लिए वेल्थ कराने की। Please consult financial adviser. जय हिंद।